हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज की अपडेट जो रहेगी ये रहेगी बीएड से रिलेटेड। तो आज मैं आपको बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो एडमिशन काउंसलिंग है उसके प्रोसेस में आपको बताऊंगा कि क्या इसका प्रोसेस रहेगा काउंसलिंग का और कैसे जो आपको कॉलेज मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस अपडेट के बारे में। तो बहुत से कैंडिडेट कैंडिडेट्स के जो है मुझे यहाँ पे कमेंट आ रहे थे कि सर यहाँ पे पहली बात तो ये कि यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स जो हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट वहाँ पे ले जाने हैं और फीस कितनी यहाँ पे लगेगी। तो चलिए इस बारे में आपको आज यहाँ पे बताने वाला हूँ मैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले तो है जो है आपकी जो आपने जो कंप्लीट की है अपनी जो चॉइसेस कॉलेज कॉलेज की चॉइसेस वहाँ पे अपने फिल की हैं, उसकी कंप्लीट होने के बाद जो है आपको आपकी आईडी के ऊपर जो आपकी लॉगिन आईडी है बीएड की, उसके ऊपर जो है आपको कॉलेज है जो मिल जाएगा आपकी लॉगिन आईडी के ऊपर। तो after knowing the allotment status status allotment status को जानने के बाद जो है आपको उसका प्रिंट आउट लेना है। जो कॉलेज अलॉटमेंट लेटर है वो आपको जो है ऑनलाइन आपकी लॉगिन आईडी से लेना पड़ेगा और उसके बाद जो है आपको उस कॉलेज में जाना पड़ेगा जो कॉलेज आपको मिलेगा, यानी कि जो आपकी लॉगिन आईडी में आपको कॉलेज मिलेगा उस कॉलेज में आपको जाना है उस प्रिंट को लेकर, ठीक है, कॉलेज अलॉटमेंट लेटर को लेकर वहाँ पे जाना है उस कॉलेज में। और उसके साथ जो है अपने आपने जो है अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे ले जाने हैं। तो यहाँ पे लिखा भी आप देख सकते हो, the candidate is also required to carry all original relevant documents. तो यहाँ पे आपको अपने ओरिजिनल सभी जो हैं दस्तावेज़ बोलते हैं हिंदी में, और यहाँ पे ओरिजिनल सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं उस कॉलेज में। और उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस जो है, नेक्स्ट स्टेप जो है वो रहेगा आपको उस कॉलेज में जाना है अपना कॉलेज अलॉटमेंट लेटर और साथ में अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर, और उसके बाद जो है वहाँ पे कॉलेज में एक कमेटी होगी, कॉलेज एडमिशन कमेटी, वो आपके डॉक्यूमेंट्स को जो है वेरीफाई करेगी, आपके डॉक्यूमेंट जो होंगे वो वेरीफाई करेगी। और उसके बाद जो है आपको आपके वो जो डॉक्यूमेंट्स होंगे उसको वेरीफाई कर देगी।
और उसके बाद college need to verify the list of allotted candidates on their ID. फिर जो है वो कॉलेज कमेटी, एडमिशन कमेटी जो होगी वो अपनी लॉगिन आईडी के ऊपर आपके यहाँ पे मैच करेगी। Verify the list of allotted candidates, जो अलो हुए होंगे कैंडिडेट्स उनकी वहाँ पे जो है अपनी आईडी के साथ मैच करेंगे विद द कैंडिडेट्स पार्टिकुलर्स जो अपने वहाँ पे फिल किए होंगे उसके साथ वो मैच करेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम जो आपने फिल किया होगा वो वहाँ पे मैच करेंगे उसके साथ। फिर अगर आप वहाँ पे एलिजिबल होते हो तो वो अपनी लॉगिन आईडी से, जो कॉलेज की कमेटी है वो अपनी लॉगिन आईडी से आपको अप्रूव कर देगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपकी हो जाएगी। फिर जो है आप ऑनलाइन पेमेंट वहाँ पे कर पाएंगे। फिर उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको जो है ऑनलाइन पेमेंट करनी पड़ेगी through his her login ID. अपनी आईडी से जो आपकी बीएड की लॉगिन आईडी है उसी से आपको जो है वहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट, पेमेंट जो है करनी पड़ेगी। और फिर से जो है आपको उसी कॉलेज में आना पड़ेगा और जो आपका वहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट रिसिप्ट होगी वो उनको वहाँ पे दिखानी होगी। फिर जो है कॉलेज जो है उस रिसिप्ट को दिखाने के बाद जो कॉलेज एडमिशन कमेटी जो होगी वो आपको फाइनली अप्रूव कर देगी अपनी लॉगिन आईडी से। जो आपकी, वो, आपके कॉलेज की जो एडमिशन कमेटी होगी वो आपको अपनी आईडी से अप्रूव कर देगी अपनी लॉगिन आईडी से। और उसके बाद जो है after after the submission of the online admission fee the candidate on his own wish can also upgrading, तो ये कर सकते हैं। और यहाँ पे और क्या है, तो यहाँ पे लिखा है कि such candidates opting for upgradation, gradation, gradation और shifting of colleges need not to submit the admission fee and levy charges again. तो यहाँ पे आपकी एडमिशन फ़ी नहीं लगेगी दोबारा से, जो पूछ रहे थे कि एडमिशन फ़ी लगेगी या नहीं लगेगी, तो यहाँ पे लिखा है कि नहीं लगेगी। सच कैंडिडेट्स जो अपग्रेडेशन करना चाहते हैं, शिफ्टिंग करना चाहते हैं कॉलेज, उनकी दोबारा से फ़ीस यहाँ पे नहीं लगेगी। और आगे बात करें कि आपको वो सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो सीट्स जो है आपकी डिपेंड करेगी इसके ऊपर कि आपका जो है मेरिट में रैंक क्या है और जो सीट्स हैं उसकी अवेलेबिलिटी कितनी है उस कॉलेज में जिसका सिलेक्शन आपने जो है किया है काउंसलिंग के टाइम। तो आपका जो है ये तभी हो पाएगा ये डिपेंड करेगा आपकी जो है सीट, आपका जो कॉलेज है कि आपको मिलेगा या नहीं, तो ये डिपेंड करेगा आपकी मेरिट रैंक के ऊपर और जो है availability of seat in the college. तो आपकी जो आपके कॉलेज में सीट है या अवेलेबल है या नहीं है, तो इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो आगे बात करें फ़ीस की, तो यहाँ लिखा है a total amount of rupees, तो यहाँ पे आपको तीस हज़ार चालीस रुपये फ़ी लगेगी। और आपको बता दें कि पच्चीस हज़ार एज कॉलेज एडमिशन फ़ी है और प्लस पाँच हज़ार चालीस जो है एज यूनिवर्सिटी लेवी चार्जेस हैं। तो ये आपको जो है पे करने पड़ेंगे आपकी ऑनलाइन आपकी जो लॉगिन आईडी है उसके ऊपर। तो after the verification of documents in the self financed college and the not, तो आपको जो है यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपको जो है ये ऑनलाइन पेमेंट जो है करनी है। और वो आपको कॉलेज वाले भी शायद बता दें आपको कि यहाँ पे क्या करना है आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद। तो आपको जो है यहाँ पे फ़ीस पे करनी पड़ेगी, यहाँ पे लिखा है उन्होंने। और उसके बाद यहाँ पे आगे बात करें तो फ़ीस की भी होगी, तो फ़ीस आपकी तीस हज़ार रुपये लगेगी टोटल। और फिर आगे यहाँ पे शेड्यूल जो है वही है, ये तो आपको मैंने पहले बता दिया है। तो दोस्तों ये थी कि आपको डॉक्यूमेंट जो है आपके सारे डॉक्यूमेंट ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको ले जाने हैं वहाँ पे, और फीस आपकी तीस हज़ार चालीस रुपये लगेंगे। और ये भी बता दें कि आपको सीट मिलेगी या नहीं, तो ये डिपेंड करेगा आपकी मेरिट रैंक के ऊपर और availability of seats in in the college, जो आपने कॉलेज सेलेक्ट किया है उस कॉलेज में सीट्स हैं या नहीं हैं, इसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.